क्या वजह थी कि आपने जो है सीट छोड़ी है और क्या-क्या जो है मन में विचार है?
तो हमने कहा यार मेरी योग्यता बहुत कम है, अगर एक योग्य आदमी को हम इस तरीके से पीछे रहने देंगे तो फिर हमारा जीतना बेकार हो जाएगा। आज तक के इतिहास में दोबारा कोई विधायक नहीं बना, हम अच्छे मार्जिन से दोबारा विधायक बने।
नमस्कार, मैं हूं doctor Vipin Chandra. News Today Network के कहिए नेताजी के इस स्पेशल एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम लोग हैं चंपावत विधानसभा क्षेत्र में। चंपावत विधानसभा क्षेत्र में कैलाश गहतोड़ी जो कि विधायक थे, उन्होंने इस्तीफा दिया है और उनके त्याग को लेकर स्टेट के अंदर एक बड़ी एक धमक गई है। उन्हीं से बातचीत करेंगे आज, क्यों आखिरकार उन्होंने सीट को छोड़ा है और मुख्यमंत्री pushkar singh dhami को आमंत्रित किया है यहाँ से चुनाव लड़ने के लिए। क्या है उनकी तैयारी और किस तरीके से। कैलाश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद आपको।
क्या वजह थी कि आपने जो है सीट छोड़ी है और क्या-क्या जो है मन में विचार है?
हमेशा योग्यता को सलाम करना चाहिए और जो हमने देखा है, जो हमें महसूस हुआ है, उसी के तहत एक घटना घटी थी दस मार्च को। तो हमने लेकिन सच्चाई को ज़िंदा रखने के लिए, इस प्रदेश के चहुमुखी विकास के लिए जो छः माह का कार्यकाल हमने देखा माननीय मुख्यमंत्री जी का, एकाएक जो है सेना को जिना जिताने के बाद सेना नायक घायल होता है। तो हमने उस दिन संकल्प लिया था कि हम पूरा इलाज करेंगे, हम सच्चाई को कहीं मरने नहीं देंगे और हमसे कई गुना योग्य आदमी चूँकि वह सफल हुए थे, तो हमने कहा यार मेरी योग्यता बहुत कम है, अगर एक योग्य आदमी को हम इस तरीके से पीछे रहने देंगे तो फिर हमारा जीतना बेकार हो जाएगा। तो हमसे ज़्यादा योग्यता रखते थे, इसलिए हमने कहा कि नहीं, उनको आना चाहिए। हमने उसी दिन जो घटना घटी थी उससे आहत हुए थे, उस दिन स्टेटमेंट दिया, काफ़ी दिन तक संभाल नहीं पाए। उसके बाद हमारा वन टू वन हुआ, हमने उनसे आग्रह किया। आज हम बहुत सुकून महसूस कर रहे हैं कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने और हमारे संगठन ने हमारा आग्रह स्वीकार किया। ये चंपावत ज़िले का सौभाग्य है, यहाँ की जनता का सौभाग्य है कि आज जो है इस आग्रह से यहाँ की तकदीर बदलने वाली है, तस्वीर बदलने वाली है, आप जानते हैं।
जहाँ भी राजा का क्षेत्र होगा वो स्वतः ही विकसित होगा, ये तो जग जाहिर है।
अच्छा, आपके इस कदम से ऐसा लगता है कि आप ज़्यादा जो है कुर्सी से कम प्रेम करते हैं, सोशलाइजिंग को ज़्यादा आप महत्व दे रहे हैं। क्या वजह है कि सोशलाइजिंग आपकी ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस आप इसको देते हैं?
देखिए बिजनी, हम आपको बताते हैं, हम जिस विचारधारा से आते हैं वो है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। उसमें आपने देखा है लोगों ने अपने जीवन दिए हैं इस भारत माता के लिए और इस जन सेवा के लिए। तो हमारा तो छोटा सा त्याग है ये, एक इलेक्शन लड़ लिए, जीत गए, इतनी बड़ी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी ने हमको इस लायक समझा, हमको दो दो बार टिकट दिया, दोनों बार हमारी जनता को धन्यवाद देता हूँ, उनने जिताया। तो उस विचारधारा से आने के बाद ये त्याग व्याग नहीं होता। जिनने जीवन की आहुति दे दी है उनके अनुसरण करने वाले लोग हैं हम, माननीय मोदी जी के अनुयायी हैं हम। ये क्या त्याग है?
कैलाश जी, अभी जो है जैसे कांग्रेस के तमाम लोग ये आरोप लगाते रहे हैं कि वो चुनाव में अपने क्षेत्र में इतना पैसा खर्च कर देते हैं कि दूर दूर तक जो है इस तरीके का आ, कोई भी व्यक्ति नहीं कर पाता, ऐसा कांग्रेस जो है आरोप लगाती है लगातार।
कौन लोग कहते हैं? किस पे लगाती है?
आपके ऊपर आरोप लगाती है कि लगातार जो है वो पैसा खर्च करते हैं और क्षेत्र के लोगों को जो है मदद कर के तौर पर, इसलिए वो जो है वोटर को लुभाते हैं।
ये कांग्रेस की संस्कृति रही है गरीब जनता का शोषण करना। हम हमारी पार्टी के जितने भी लोग सिरमौर हैं, माननीय मोदी जी की जीवनी पढ़िए आप, माननीय धामी जी की जीवनी देखिए आप कहाँ से आए हैं, हम भी वहीं से आते हैं। वास्तव में घर से माँ ने जानवर पाले, उसका दूध ही बेच करके बड़े हैं, इसलिए हमें पता है कि अंतिम आदमी और विचारधारा भी हमारी अंत्योदय की है। अंतिम आदमी का दर्द क्या होता है कौन समझेगा? वो चांदी की चम्मच से खाने वाले लोग थोड़ी समझेंगे। भारतीय जनता पार्टी के सेवा ही समझ सकते हैं, इस पार्टी के लोग ही समझ सकते हैं। और हम करते हैं, भगवान ने जिस लायक हमको बनाया है। हाँ, हमारे दर पे, हमारे पास में कोई आदमी आता है, हम उसको निराश नहीं भेजते हैं। ये सदा से चला आया है, जब से हमने होश संभाला। अगर हमारे पास एक रुपया था, हमारा काम अगर चवन्नी से चल रहा था तो हमने बारह देने का वो किया, और यदि बारह हमारे काम का था, चार आना हमारे पास स्पेयर में था, तो उसको हमने जनसेवा में लगाया और लगाते रहेंगे, जीवन भर लगाते रहेंगे। आज विधायक नहीं है और मेरा आप जानिएगा, आप उसके बाद भी मिलिएगा। जो भाव विधायक काल में रहा है वही आज भी रहेगा। मैं धन्य हूँ, मेरे क्षेत्र वाले धन्य हैं। आज हमको सानिध्य जो है माननीय धामी जी का मिलने जा रहा है।
पिछली बार जो है जो आपका 2017 का इलेक्शन था उसमें बड़े मार्जिन से आपने जो है हेमेश खर्कवाल को शिकस्त दी थी। इस बार मार्जिन कम रहा और अब जो है किस तरीके का रहेगा जो आपकी परिकल्पना है?
वास्तविकता ये है कि सत्रह हज़ार वोट से पिछली बार जीता था मैं। ये क्या होता है, हमने तो यहाँ इतिहास बदला है। मेरी जनता को बहुत धन्यवाद देता हूँ। कभी जीवन में आज तक के इतिहास में दोबारा कोई विधायक नहीं बना। हम अच्छे मार्जिन से दोबारा विधायक बने हैं। ये क्या कम है? एंटी इनकम्बेंसी होती है और हमने तो ऐसा आ, काल झेला है। दो ढाई साल तक तो आदमी घर से निकलने में घबरा रहा था, अपने रिश्तेदारों को बुलाने में घबरा रहा था। इतना सब देखते हुए भी हम अगर इतने भारी मार्जिन से जीते हैं तो हम तो धन्य हैं। हम तो इस जनता का ऋण तारने के लिए तरस रहे हैं। उसी कड़ी में मैंने जो है माननीय मुख्यमंत्री जी को यहाँ ला करके अपनी जनता को दिया है। और हम तो अपनी जनता को सिराखों में बिठाते हैं, हमेशा रेड कारपेट बिछाने की इच्छा रखते हैं। आज जो ये करने कर गया हूँ, करा है मैंने, पीढ़ियाँ याद करेंगे, आप देखना। माननीय मुख्यमंत्री जी का पदार्पण हो रहा है। इतनी अपॉर्चुनिटी मेरे क्षेत्र में है, मेरे ख्याल से नैनीताल में वो नहीं है, मसूरी में वो नहीं है। और ये माननीय धामी जी की बाकी नज़र अच्छे से जानती है मैंने नियोजन कैसे करना है। वो लगातार जब भी क्षेत्र में आ रहे हैं, जो मैं डिक्टेट नहीं कर पा रहा हूँ वो खुद बता दे रहे हैं कि ये मैं ऐसा करना चाहता हूँ, ऐसा करना चाहता हूँ। तो कल देखिए, अभी तो आहट हुई है, ज़रा ढंग से बजने दीजिए बाजा।
इसके अलावा अगर हम लोग बातचीत करें कि जैसे आपका जो काम रहा, मार्जिन भी जो मैंने देखा, ठीक है, इसके अलावा जब मुख्यमंत्री कहीं से चुनाव लड़ते हैं, उपचुनाव जब होता है तो उपचुनाव में जो सीट खाली करते हैं उनको एक उपहार स्वरूप कुछ ना कुछ दिया जाता है। तो ऐसा कोई जो है कमिटमेंट संगठन ने किया हो? और चूँकि आप तो खैर पहले से ही जो है आपको इस कुर्सी की आपने जब बोला कि कुर्सी की बहुत ज़्यादा नहीं, सेवा की बात आपने कही, लेकिन फिर भी जो है एक दायित्व बनता है कि संगठन और सरकार मिलकर आपके लिए कुछ करे, क्या कहेंगे?
एक बात बताइए, मेरी स्वयं की आइडेंटिटी क्या है? मेरी आइडेंटिटी तो मेरी मेरे संगठन को लेके है, मेरी पार्टी को लेकर के है। आज मेरे को पार्टी ने इस लायक बनाया कि आज कैमरा लेकर के आप आए हैं। ये कम दिया है क्या मेरी पार्टी ने?
सब कुछ तो है, सेवा करने के मन से आए हैं, सेवा कर रहे हैं। अब तो हमको सानिध्य मिलेगा, साया के रूप में मुख्यमंत्री जी के काम करेंगे। बाकी कुछ इच्छा नहीं, कोई चाह नहीं, कोई डिमांड नहीं। और हम तो अपने आप को इतना धनी समझ रहे हैं, हमको लग रहा है कि हमने तो सब कुछ पा लिया जी। सही बता रहा हूँ, मेरा कोई उद्देश्य नहीं है कुछ करने का। या आ, हमने देखा जो आप पूछना चाह रहे हो हम समझ रहे हैं, तो रहता होगा किसी का, हमारा नहीं रहा है कभी, हम न रखेंगे ऐसा भाव।
कैलाश जी, अभी जो है जैसा हम लोग और भी चीज़ें देखते हैं, धार्मिक पर्यटन जो की संभावना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है और आपकी स्पीचेज़ में मैंने सुना, सीएम साहब की स्पीच में मैंने सुना कि धार्मिक पर्यटन को कैसे यहाँ पर डेवलप किया जा सकता है, उसका क्या विचार है आपका?
देखिए, हर कोई जानता है, मेरे ख्याल से उत्तर भारत का तो बच्चा बच्चा जानता है कि मैं किस क्षेत्र से आता हूँ। वहाँ पूर्णागिरी का धाम है मेरे यहाँ, बारह मासी जिसमें मेला चलता है, बहुत प्रसिद्ध है। अगर जैसे वैष्णो देवी जी के लिए लोग अवेयर हुए, वहाँ का काफ़ी सुधार का काम हुआ। आज बहुत आस्तिक मुख्यमंत्री हमको मिला है, बहुत आस्था रखते हैं देवी देवताओं का, ऊपर वाले में बहुत विश्वास करते हैं। ऐसे के हाथ बागडोर लगी है और उस क्षेत्र से वाकिफ़ है और वहाँ पूर्णागिरी दर्शन करने भी शुरू में तो वहीं गए। और मुझे लगता है कि अच्छे दिन हमारे माँ के पूर्णागिरी के धाम के हैं आने वाले। माँ का ही आशीर्वाद है कि उनने बुलाया है उनको। मेरे ख्याल से कल इसी दृष्टि से आपने देखा होगा, मंच के माध्यम से भी उनने कहा, अपने आप ही कॉरिडोर उन्होंने बताया कि यहाँ से हमारे गोरखनाथ मंदिर, ज्ञानधुरा मंदिर, गुलजी महाराज का, सर देवीधुरा माता का, ये सारा उनके दिमाग में है। वो किस तरीके से नियोजन करते हैं, किस तरीके से प्लानिंग करते हैं। हम भी उनके सहायक के रूप में जहाँ जहाँ हमारी ज़रूरत महसूस करेंगे हम बताते रहेंगे।
आप जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री कैंप कार्यालय यहाँ पर बनना है, उसमें किस तरीके की सहूलियतें लोगों को मिल पाएंगी और आपका विज़न जो है, जो समस्याओं को लेकर था कि हम इन समस्याओं का समाधान करेंगे, तो ऐसी कौन सी महत्वपूर्ण जो है चार पांच समस्या अगर बता पाएँ जिनके समाधान के लिए आप आगे आएंगे?
देखिए विपिन जी, बहुत गरीब जनता रहती है हमारे क्षेत्र में। मैं मैंने मेरे मुख्यमंत्री जी ने खटीमा में भी और आज यहाँ भी उन जनता की सुविधा के लिए, जो गरीब लोग बेचारे यहाँ से पैसा खर्च करके देहरादून नहीं जा सकते हैं, उनके लिए यहाँ एक अधिकारी बिठा करके, स्टाफ बिठा करके तुरंत उनकी समस्याओं के निस्तारण हेतु आपको दिखाऊंगा मैं, देखना जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का विजन है, वो यहीं से जो है अपना जनता दरबार लगा करके कॉन्फ्रेंस के द्वारा सारी समस्याओं का समाधान करेंगे, ऐसा उनने कहा है हमसे। तो ये सारी चीज़ें होने जा रही हैं और क्यों नहीं होगा, जब क्षेत्र के लोग उनको हाथों हाथ लेंगे, सराखों पर बिठाएंगे, सौभाग्यशाली हैं सब लोग। तो वो तो अगर आप आ, उनकी तरफ को छोटी सी आंख से देखते हैं तो गले लगा लेते हैं। वो तो ऐसा सहृदयी मुख्यमंत्री हमारा है।
आपने पूरी ताकत झोंक रखी है, कांग्रेस भी कोई कसर नहीं छोड़ेगी उपचुनाव में, वो भी एक चक्रव्यूह रचने का तैयारी में है और आप भी जो है अपनी चीज़ों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। किस तरीके का कहेंगे आप कि कांग्रेस को कैसे परास्त करेंगे पुनः?
कांग्रेस को कैंडिडेट तो मिले, इस क्षेत्र की जनता बताएगी कि ये कांग्रेस हमारे क्षेत्र की हितैषी है या आते हुए राजा को ठुकराने के लिए आतुर है। ये जनता बहुत अच्छे से जानती है और आप देखना कि जनता धिक्कार कहेगी उस आदमी को जो वास्तव में आज मुख्यमंत्री के सामने खड़ा होगा। आप देखना वो कहीं वोट मांगने नहीं जा पाया, क्योंकि जनता सब जानती है। अगर स्वयं राजा अगर यहाँ आ रहा है, कौन जाएगा बताओ? एक सबसे बड़ा नालायक होगा वो भी नहीं कहेगा यार कि मैं मुख्यमंत्री को छोड़ करके विपक्ष के कांग्रेस के किसी नेता को जिताऊं, ऐसा सोचेगा क्या? ये तो एक साधारण सी सोच भी है। हर लोग सोचेंगे कि यार मेरे घर में माननीय मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, हम सब लोग मिल करके मुख्यमंत्री जी का आदर करें और उनका स्वागत करें।
नहीं, लोकतंत्र है क्योंकि कांग्रेस भी आएगी, बीएसपी भी आएगी, इंडिपेंडेंट भी चुनाव लड़ेंगे यहाँ पर, ऐसा लगता है।
तो ये नहीं तो ये तो जनता का है ना, यहाँ की जनता चाहती है हम कितने तरसे हुए हैं विकास के लिए। आज स्वयं राजा आ रहा है, विकास हमारे दर में आया है। वो अगर उसको ठुकराते हैं तो समाज के दोषी हैं, समाज के द्रोही हैं, समाज के विरोधी हैं। आज हम तो सबको कहते हैं माँ सबको सद्बुद्धि दे और ऐसा माहौल क्रिएट करे कि निर्विरोध हो जाए माननीय मुख्यमंत्री जी, और उनका भी मन फुल करके अपने क्षेत्र के लिए काम करने को हो। और हमें केंद्र से भी ऐसा लगे कि यार कोई क्षेत्र ऐसा है जिसने अपने मुख्यमंत्री के लिए सारे एकदम से एक तरफा ऐसा किया है करके, तो ऐसा करने वाली है मेरी जनता, मेरा पूरा विश्वास है।
पूरी ताकत जो है बीजेपी झोंकेगी। मुझे जो जानकारी मिली है कि पूरा जो है भारत सरकार भी जो है यहाँ पर आकर डेरा डाल सकती है।
यहाँ ताकत झोंकने की ज़रूरत ही नहीं है विपिन जी, आप घर घर जाइए, कहीं भी पूछिए, हर आदमी आज धामी कह रहा है। यहाँ कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, केवल धामी जी को टिकट लेने की ज़रूरत है, वो भी तब जबकि कोई विपक्ष में खड़ा होने की हिम्मत करेगा। मुझे ऐसा लगता है, पता नहीं क्या जो होगा, सही बता रहा हूँ, <laughs> एक इतिहास होने का देखना यहाँ।
बिल्कुल, ये थे कैलाश गहतोड़ी जी जो लगातार बता रहे थे कि किस तरीके से उनका विज़न है और कैसे वो यहाँ पर मुख्यमंत्री के लिए सिरमौर बनने की तैयारी कर रहे हैं। News Today Network में अगर आपको कैलाश जी से कोई सवाल पूछना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं और अगर मुख्यमंत्री जी से सवाल पूछना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कुछ पूछ सकते हैं। धन्यवाद।